भाई Aishwarya Sharma ने खतरों के खिलाड़ी में धमाल मचा दिया। देखिए, Aishwarya Sharma ने टिकट टू फिनाले तो जीत ही लिया, साथ ही साथ वो पहली फाइनलिस्ट भी बन गई। लेकिन उसके अलावा Aishwarya Sharma के साथ कुछ ऐसा हो गया सेट पर जिसके बाद आ, वो बहुत ही ज़्यादा घबरा गई, बहुत ही ज़्यादा रोने लगी और बहुत ही ज़्यादा टेंस्ड हो गई। वेल, Aishwarya Sharma इविक्ट हो गई हैं क्या? अब ये भी बड़ा सवाल आता है, क्या वो खतरों के खिलाड़ी से इविक्ट हो गई हैं, क्या उन्हें बाहर कर दिया गया है? देखिए, फ़िलहाल जो है Aishwarya Sharma आपको टिकट टू फिनाले जीतती हुई नज़र तो आ रही हैं। मतलब लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि किस तरीके से उन्होंने टिकट टू फिनाले को अपने नाम किया और उन्होंने पहली फाइनलिस्ट बनकर you know सभी को सभी को अपने फैंस को प्राउड फील करवाया है। लेकिन अब ऐसा क्या हो गया है कि Aishwarya Sharma बहुत ही ज़्यादा घबरा गई, बहुत ही ज़्यादा टेंस्ड हो गई और rohit shetty ने उन्हें बहुत डांट फटकार लगाई है। वेल, चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Himanshu Soni, journalist Himanshu Soni channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। वेल, neil bhatt जो उनके पति हैं, उनकी वजह से Aishwarya Sharma हो गई पूरी तरीके से शर्मसार, ह्यूमिलिएट हो गई। एक्चुअली rohit shetty और neil bhatt जो उनके पति हैं, उन्होंने आ, मिलकर एक प्रैंक करने का सोचा Aishwarya Sharma पर, जिसके तहत neil bhatt जब वीडियो कॉल पर आए Aishwarya Sharma से बात करने आ, सभी कंटेस्टेंट्स के सामने, होस्ट rohit shetty के सामने, तो neil bhatt ने कुछ ऐसा कह दिया जिसके बाद rohit shetty का पारा जो है वो एकदम हाई हो गया। neil bhatt ने कह दिया कि आप लोग Aishwarya Sharma को डीमोटिवेट कर देते हैं, इंक्लूडिंग होस्ट rohit shetty. बस इसके बाद जो है, इसके बाद क्या था, rohit shetty जो होस्ट हैं उनका पारा एकदम चढ़ गया। उन्होंने कहा कि ऐसे वीडियो कॉल्स मेरे साथ मत किया करो, ऐसे वीडियो कॉल्स अगर होते हैं तो मुझे इससे बाहर किया करो और इनके वीडियो कॉल्स जो हैं वो आपस में ही करवाया करो, मेरा इससे कोई लेना देना नहीं होता है और मैं इनके पर्सनल मैटर में नहीं घुसना चाहता। बस ये सुनने के बाद Aishwarya Sharma जो है वो, वो बहुत ही ज़्यादा घबरा गई, बहुत ही ज़्यादा टेंस्ड हो गई और उन्होंने कहा कि सर मैंने कुछ भी नहीं कहा है, कुछ भी नहीं कहा है किसी को भी, और बहुत ही ज़्यादा घबरा गई। बेसिकली ये एक प्रैंक था जो कि rohit shetty और उनके पति neil bhatt ने मिलकर उन पर किया था। और लेकिन अगर स्टंट्स की बात करें तो ऐश्वर्या बहुत कमाल की खेल रही है, मतलब पहली फाइनलिस्ट बन गई हैं और आ, अपने आप को मोटिवेट करती हैं वो हर स्टंट में खुद से बातें करके, अपने फैमिली मेम्बर्स का नाम लेकर, तो बहुत अच्छा कर रही हैं फ़िलहाल अभी तक। तो अब देखना ये होगा, अब खतरों के खिलाड़ी का फाइनल का शूट भी कल हो गया है, अब देखना ये है कि कौन जीतता है इस बार खतरों के खिलाड़ी, आपको क्या लगता है? वेल, इस रेस में archanagautam, shivthakare, Dino, Rashmeet और नायरा भी शामिल हैं, अरिजीत भी शामिल हैं। अब देखना होगा कि कौन जीतता है ये खतरों के खिलाड़ी का सीज़न। बहरहाल इस वीडियो को लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट सेक्शन में हमें लिख कर ज़रूर बता दीजिएगा। बाकी एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल को, which is journalist Himanshu Soni. नमस्कार।